हेलो एवरीवान वेलकम बैक टो मैं चैनल स्वातिनाग आज मैं आप लोग के लिए नोवा गोल्ड बैंगल के डिजाइन्स लेकर के आई हूं जो कि बैंगाली कस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसे वेर करना लोहा होता है इसके अंदर मैं उपर से ये गोल्ड प ये सारे डिजाइन सेन को गोल्ड औन डायमेंड सो रूम से हैं चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा बेल आइकन भी प्रेस कर दीजेगा बेल आइकन प्रेस करना मस्ट है दोस्तों तब ही आपके आप आपको मेरे नोटिफिकेसंस मिलेंगा आप वीडियोस को सबसे पहले देख पाईएगा वीडियो अच्छा लाएगा तो लाइक का बटन दबा दीजेगा और शेयर कर दीजेगा इस वीडियो का अपने फैमिली फ्रेंस के साथ मलवार गोल्ड औन डायमेंड सोरूम का गोल योज़ क fuego टोटल वेट 18 ग्राम है नरे आपको इस तरह पैटन मेंगे तोग तो बला मेंगल जो होता ही ुव्का ताकि आपको नजर ना लगे 12 g उमें गोल्ड योज किया गया 72,000 से फाइनल प्रैस आपको पढ़ेगा इस वाले पर 10 g यूज किया गया इसको फाइनल प्रैस आपको पढ़ेगा तो डिपेंड करता है साइज पे कि आपका कौन साइज लेह देंगे देंगे चिसी-किसी पर लोहा का उपर से लोहा के उपर में गोल्ड का परत चड़ाया वर आगा जैसे कि इस पर देखे आप अंदर में आपको दिखाई दे रहा होगा लोहा का परत उसके उपर में एक प्लेटेड किया हुआ गोल्ड का यह 10.29 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया इस पे और 61-62,000 का प्रॉक्स का फाइनल प्राइस आपको पड़ेगा कुछ इस तरह का फ्रंट में डिजाइन है यह आपको इस तरह से डिजाइन मिलेगा यह बेंगाली कस्टम में बहुत इंपोर्टेंट होता है इसे वियर करना आप साखा पोला के साथ इसे जरूर पहना जाता है एक हाथ पे पहना जाता है एक वाले पे आपको पूरा फिलप दिखाई देगा गोल्ड प्लेटेड सब साइट से है और एक साइट पे आपको लोहा यह देखिए इस पे दिखाई दे रहा है हाफ प्लेटेड है 9.85 ग्राम का है यह पतला वाला इस पे गोल्ड यूज किया गया है और 59,000 के प्रॉक्स का फाइनल प्राइस अपको पड़ेगा जेनरल इस तरह से पतला पैटर्न का रेगुलर वेर के लिए अच्छा होता है तो यह आपको कैरी करने में कमफर्टेबल होता है यहां पर 20 ग्राम टोटल वेट है लोहा के साथ और गोल्ड का वेट 9 ग् गया है यह इसका कोड है इस वाले नोहा बैंगल का यह देखिए इस तरह से पैटर्न है बहुती ब्यूटिफुल लग रहा है और इस पर आप देखिए लोहा का काम किया है हाफ परत गोल्ड का चड़ाया हुआ है उपर की साइड में आपको गोल्ड का वर्क मिलेगा अंद अधर में आप देखेगा तो आपको लोहा दिखाई देगा ध्यान से देखेगा तो इस तरह से पैटर्न होता है यह आप लोग बहुत जादा रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैं नोहा बैंगल के उपर वीडियो लेकर के आई यह तो मैं बस वीडियो के उपर सोच रही थी कि क दिखाईएगा को दिखाईएगा तो लोग आपको अवलेबल करा के देंगे सेम पैटर्न सेम डिजाइन इस तरह का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा यह देखे इस वाले पर आपको गोल्ड यूज किया गया 10.29 ग्राम का 61,000 के अप्रॉक्स का फाइनल प्राइस आपक गोल्ड रिडूस हो जाएगा तो आपका फाइनल प्राइस भी रिडूस हो जाएगा यह देखे नेक्स्ट वाले नौवा बैंगल डिजाइन का वेट है गोल्ड का वेट 8.55 ग्राम इस पर गोल्ड यूज किया गया और 51,351 रुपीज के प्रॉक्स का फाइनल प्राइस आ हुआ है और यह नेक्स्ट डिजाइन है यह बहुत जादा ट्रेंड में है उनका कहना था कि इस तरह के पैटर्न अभी बहुत जादा ट्रेंड में है तो यह देखे 11.65 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया यह वाला जो आप देख रहे हो यह वाला यह वाला बहुत जादा में है इनका कहना था ओफिस वेर रेगुलर वेर के लिए बहुत जादा ट्रेंड में है और लोग इसे प्रिफर कर रहे हैं यह इसे स्नेक डिजाइन बोला जाता है 11.65 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया और बैंगल का साइज क्या है यह सब कुछ लिखावा अगर आपको डिजाइन पसंद आता है तो आप डिजाइन दिखा करके अपने साइज का भी बनवा सकते हो यह इस तरह का डिजाइन है इस पैटर्न में है यह थोड़ा ब्रेस्टलेट टाइप का आपको फील देगा अट इस तरह का पैटर्न है एक साइड में प्लीन है एक साइड में इस तरह से मुढ़ा हुआ डिजाइन है और चोटा साब को ब्रेस्टलेट पैटर्न दिया हुआ है नेक्स डिजाइन यह है इस तरह का लीफ पैटर्न है यह 11.33 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया इस पे इसक के पैटर्न के डिजाइन्स में आपको लुहा को कवर अप कर दिया गया वीडियो अच्छा लगा तो लाइक इन शेयर कर दीजेगा चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा बेल आइकन भी प्रेस कर दीजेगा थैंक्यू आवरीवान